इस वीडियो में हम लोग मुंह के पास होने वाली एक बीमारी Perioral dermatitis के बारे में बात करेंगे। तो ये जो परेशानी होती है ये अधिकांश केसेस में जो यंग फीमेल्स होती हैं, मतलब 20 से 45 साल की जो महिलाएं होती हैं, उनमें ये परेशानी देखने को मिलती है। लेकिन ये परेशानी पुरुषों में भी कभी-कभी देखने को मिल जाती है, बच्चों में भी कभी-कभी देखने को मिल जाती है। तो इस परेशानी में व्यक्ति के जो मुंह के चारों तरफ का हिस्सा है तो उसमें छोटे-छोटे लाल रंग के दाने आ जाते हैं। ये जो दाने होते हैं कभी-कभी हल्का सा ऐसा लगेगा कि इनमें पानी भरा हुआ है, या कभी-कभी इनमें पस मवाद भरा हुआ दाना भी देखने को मिल सकता है। तो इनकी संख्या कई बार 20, 30, 50 की संख्या में भी देखने को मिल सकती है। और साधारणतः ये होठों पर नहीं आती है और होठों का जो अपर बॉर्डर है उसको भी स्पेयर करती है, मतलब उसको उस पर भी ये दाने नहीं होते हैं। ये जो दाने होते हैं ये मुंह के चारों तरफ होते हैं, लेकिन कभी-कभी जो नाक के किनारी वाला हिस्सा है, जो नासोलैबियल फोल्ड, यहाँ पर भी ये दाने आ जाते हैं। और कभी-कभी जो आँख का अंदर वाली जो स्किन का हिस्सा है, मतलब कि जो मीडियल साइड है, जो लोअर आईलिड का, वहाँ पर भी ये दाने देखने को मिल जाते हैं। इन दानों में मरीज को थोड़ा बहुत जलन, थोड़ा बहुत दर्द, थोड़ी बहुत खुजली, थोड़ी बहुत इरिटेशन देखने को मिल सकती है, लेकिन साधारणतः बहुत ज़्यादा परेशानी मरीज को नहीं होती है। ये जो परेशानी होती है अधिकांश केसेस में कॉस्मेटिक डिसफिगरमेंट, मतलब देखने में काफ़ी ज़्यादा परेशान करने वाली प्रॉब्लम होती है मरीज को। तो ये जो प्रॉब्लम है इसके होने के पीछे का कारण क्या है? तो ये जो परेशानी है ये देखा गया है फीमेल्स में ज़्यादा देखने को मिलती है, और उसमें भी देखा गया है कि जो टॉपिकल स्टीरॉयड ग्रुप की दवाइयाँ होती हैं, मतलब कि जैसे बीटामेथासोन, मोमेटासोन, इस तरह के जो स्टीरॉयड ग्रुप के क्रीम है उनका अब्यूज़ अधिकांश केसेस में देखने को मिलता है। तो जैसे गांव के लोगों में ज़्यादा जानकारी है नहीं स्टीरॉयड क्रीम का, और चेहरे को गोरा करने वाली जो दवाइयाँ हैं काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं, प्रचलित हैं। चेहरे की स्किन को चमकाने के लिए तो लोग बेटनोवेट, लोबेट इस तरह की cream, skin light, skin shine इस तरह की क्रीम लेकर खुद से ही लगाना शुरू कर देते हैं। तो उसके रिस्पॉन्स में ये दाने पैदा हो जाते हैं। तो कभी-कभी कुछ पेशेंट्स में स्टीरॉयड की हिस्ट्री नहीं मिलती है, तो उनमें ये देखने को मिल जाता है कि स्टीरॉयड स्प्रे यदि ले रहा है व्यक्ति या फिर इन्हेलर ले रहा है स्टीरॉयड का, तो इस तरह की भी स्टीरॉयड की हिस्ट्री मिल जाती है। नेक्स्ट जो इसका इंपॉर्टेंट कॉज होता है वो होता है कॉस्मेटिक यूज़। जैसे जो लोग ज़्यादा कॉस्मेटिक यूज़ करते हैं तो उनमें भी ये प्रॉब्लम देखने को मिली है। एक ऑस्ट्रेलिया की स्टडी है जिसमें ये देखा गया था कि जो लोग नाइट क्रीम, फाउंडेशन क्रीम, इस तरह की क्रीम यूज़ कर रहे हैं मॉइस्चराइजिंग क्रीम के अलावा, तो उनमें ये परेशानी 13 गुना ज़्यादा देखने को मिली थी। मतलब कि कॉस्मेटिक ज़्यादा जो भी यूज़ करता है उनमें ये परेशानी कई गुना ज़्यादा देखने को मिलती है। तो जो फीमेल्स में ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो उसके पीछे के कारण भी यही पाया गया है कि फीमेल्स ज़्यादा कॉस्मेटिक यूज़ करती हैं। लेकिन अब धीरे-धीरे समय बदल रहा है और पुरुष भी कॉस्मेटिक के प्रति अलर्ट होते जा रहे हैं, तो धीरे-धीरे ये प्रॉब्लम अब पुरुषों में भी ज़्यादा बढ़ने लगी है। इसी, इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं जो कि इस प्रॉब्लम के होने के पीछे के कारण है। जैसे कुछ रिसर्च में कुछ इन्फेक्शन का जिक्र आता है, जैसे कि कैंडिडा, फ्यूजोबैक्टीरियम, डेमोडेक्स, इस तरह के इन्फेक्शन भी इस प्रॉब्लम को करने की क्षमता रखते हैं। इसी तरह से कुछ केसेस में ऐसा देखा गया कि जब महीना आने वाला हो उसके पहले का समय में ये प्रॉब्लम थोड़ी सी बढ़ जाती है, या फिर जब कोई ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, गर्भ निरोधक गोलियां ले रहा हो तो उस कंडीशन में भी ये प्रॉब्लम थोड़ा बढ़ते हुए कुछ केसेस में देखा गया है। तो इसलिए कुछ हाइपोथेसिस के तौर पर ये भी चीज़ है कि जो हार्मोन का इन्वॉल्वमेंट है, फीमेल हार्मोन का, उस इसमें भी इम्प्लीकेशन के तौर पर देखा गया है। इसके अलावा टूथपेस्ट की एलर्जी या इस तरह की कुछ और भी एलर्जी इसके कारण में पाई गई है, और कभी-कभी कुछ केसेस में किसी भी प्रकार का कोई भी कारण पता नहीं लगाया जा सका है। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि इस प्रॉब्लम की डायग्नोसिस कैसे हो। तो इस प्रॉब्लम की जो डायग्नोसिस होती है वो बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है डॉक्टर के लिए, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं पैदा करती है। अधिकांश केसेस में डॉक्टर देख करके ही डायग्नोसिस बना लेता है। लेकिन कुछ केसेस में प्रॉब्लम आती है, जैसे कि इसके जो क्लोज, मतलब इस तरह से दिखने वाले दूसरे जो प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे एक्ने हो सकता है, पिंपल्स की प्रॉब्लम, रोजेसिया नाम की एक बीमारी होती है, डेमोडेक्स का प्रॉपर इन्फेक्शन जो होता है, इसी तरह से यदि कैंडिडा का इन्फेक्शन है तो उन केसेज में कुछ टेस्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। डॉक्टर उन केसेज में टेस्ट की ज़रूरत पड़ सकता है। जैसे कैंडिडा का इन्फेक्शन यदि सस्पिशन में है तो उसमें माइक्रोस्कोपी कर सकता है, थोड़ा सा स्क्रैपिंग लेकर के डॉक्टर माइक्रोस्कोप में उसे देख लेगा। इसी तरह से डेमोडेक्स के केस में भी माइक्रोस्कोपी का रोल आता है। पिंपल्स के केसेस में कमेडोन्स एग्जामिन करेगा डॉक्टर, छोटे-छोटे कमेडोन्स, ब्लैक कमेडोन्स देखने को मिल जाएंगे। रोजेसिया में फ्लशिंग और इस तरह की भी, मतलब रेडनेस, फ्लशिंग, इस तरह की भी हिस्ट्री देखने को मिलेगी रोजेसिया में। तो कुछ बेसिक टेस्ट का डॉक्टर सहारा लेकर के इस बीमारी का डायग्नोसिस बना लेता है। नेक्स्ट पार्ट आता है इसके ट्रीटमेंट का। तो इसका जो ट्रीटमेंट में ये चीज़ ध्यान देनी है कि कभी-कभी ये बीमारी जो है लंबी चल सकती है और कभी-कभी बार-बार रीअकर हो सकती है, तो जो कि मरीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है। तो ऐसे रिकॉर्ड्स में हैं कि कुछ मरीजों में ये बीमारी सालों भी चल सकती है, एक से लेके चार साल तक, तीन साल तक, ऐसे लंबे समय तक बीमारी चल सकती है। तो उस कंडीशन में मरीज़ को धैर्य रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
नेक्स्ट पार्ट जो इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट है उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें जो है चूंकि कॉस्मेटिक्स का रोल इम्प्लीकेटेड है तो डॉक्टर आपका ये कहेगा कि आप कॉस्मेटिक फ्री जो मतलब फेस पे कॉस्मेटिक का उपयोग ही करना बंद कर दें। तो इसको जीरो थेरेपी के नाम से बोला जाता है, मतलब कि आपको कोई तरह का किसी तरह का खुशबू, किसी तरह का फाउंडेशन, किसी तरह का मॉइस्चराइजिंग क्रीम, ये सारा कुछ ही बंद कर देना है। नेक्स्ट जो कॉज है वो पता करने की कोशिश करेगा, जिसमें कि स्टीरॉयड क्रीम एब्यूज़ का केस आता है काफ़ी पेशेंट्स में। तो इसमें यदि व्यक्ति हाई पोटेंसी का स्टीरॉयड लगा रहा होगा तो डॉक्टर उसको बंद करने के लिए लो पोटेंसी स्टीरॉयड जैसे कि हाइड्रोकॉर्टिसोन इस तरह की क्रीम पर मरीज को रख करके और धीरे धीरे इसके भी फ्रीक्वेंसी कम करते हुए फिर स्टीरॉयड आपका छुड़ाएगा। जो स्टीरॉयड की आदत पड़ गई है स्किन को तो उसको लो पोटेंसी स्टीरॉयड पर रख करके फिर उसे वो छुड़ा लेगा। जैसे कि अधिकांश लोग बेटामेथासोन या मोमेटासोन क्रीम अब्यूज़ कर रहे होते हैं, तो ऐसे केस में यदि तुरंत इन्हें बंद कर दिया जाएगा तो दाने अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो काफ़ी मरीज पैनिक कर जाता है कि हम इलाज करवाने गए थे और हमारा दाना और ज़्यादा बढ़ गया। तो डॉक्टर पहले हाइड्रोकॉर्टिसोन पर रखता है डेली पे, फिर उसको अल्टरनेट डे पे, फिर दो दिन के गैप पे, फिर स्टीरॉयड पूरी तरह से बंद कर दी जाती है। इसके इलाज में तमाम तरह की एंटीबायोटिक क्रीम्स इस्तेमाल की जाती है, जैसे erythromycin gel, clindamycin, fusidic acid, mupirocin, इस तरह की एंटीबायोटिक क्रीम्स डॉक्टर सजेस्ट कर सकता है। इसी तरह से और भी कुछ एक्ने के जो पिंपल्स के इलाज में जो दवाइयाँ इस्तेमाल की जाती हैं वो क्रीम भी डॉक्टर इस्तेमाल में ला सकता है, जैसे कि एजिलिक एसिड, एडेपलिन। लेकिन एडेपलिन जो है वो रेटिनॉइड ग्रुप की दवाई है, तो शुरुआती फेजेज में अधिकांश डॉक्टर एडेपलिन नहीं इस्तेमाल में लाते हैं, रेटिनॉइड ग्रुप की दवाइयाँ नहीं लाते हैं, क्योंकि स्किन ऑलरेडी इन्फ्लेम्ड है, इरिटेटेड है और रेटिनॉइड से और ज़्यादा इन्फ्लेम्ड हो सकती है। इसी तरह से कैल्सिन्यूरिन इनहिबिटर नाम की दवाइयाँ बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। तो कैल्सिन्यूरिन इनहिबिटर में हमारे पास दो दवाइयाँ जो कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं, उसमें होती है टैक्रोलिमस एंड पाइमेक्रोलिमस। तो tacrolimus 0.1% and pimecrolimus cream एक से दो बार डॉक्टर इस्तेमाल करने की सलाह देता है। इन क्रीम से मरीज को शुरुआती कुछ दिनों में हल्का सा जलन महसूस हो सकता है, जो कि बिल्कुल ही सामान्य बात है। तो यदि आपको इन क्रीम से हल्का फुल्का जलन हो रहा है तो क्रीम को बंद नहीं करना है, क्योंकि स्किन थोड़े दिन में अडेप्ट हो जाती है और क्रीम लगाते रहने पर ही अपने आप जलन वाली परेशानी खत्म हो जाती है। एक समय आता है कि जब जलन पूरी तरह से खत्म हो जाती है।
यदि मरीज के ज़्यादा पस वाले दाने हैं, ज़्यादा इन्फ्लेम्ड दाने हैं, तो उस कंडीशन में डॉक्टर ओरल एंटीबायोटिक प्रीफर करता है। तो ओरल एंटीबायोटिक में डॉक्सीसाइक्लिन या फिर मीनोसाइक्लिन नाम की दवाई काफ़ी ज़्यादा प्रीफर की जाती है। इसी तरह से कुछ केसेस में एरिथ्रोमाइसिन का भी उपयोग में लाया जा सकता है। इसी तरह से ओरो जो जो पेरी ओरल डर्मेटाइटिस है, इसमें एक वेरिएंट होता है ग्रेनुलोमेटस वेरिएंट। तो उन केसेस में कभी-कभी डॉक्टर आइसोट्रेटिनोइन नाम की दवाई भी देता है। तो ये सब ट्रीटमेंट जो है ये लंबे समय तक चल सकता है। ये जो ट्रीटमेंट जितने भी हमने जिक्र किया वो थेरेपी लंबे समय तक मरीज को कंटिन्यू करनी पड़ सकती है। लेकिन ये ध्यान देना है कि कभी-कभी कुछ केसेस में ये प्रॉब्लम लंबी चलती है और दवाइयाँ जल्दी बंद करने पे ये रीअकर हो जाती हैं। तो ऐसे कंडीशन में मरीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है। तो उस कंडीशन में आपको पेशेंस रखना होता है, ट्रीटमेंट कंटिन्यू करना है, पेशेंस रखना है और डॉक्टर के गाइडेंस में यदि ये ट्रीटमेंट लिए जाएं सारे तो अधिकांश केसेस में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है और इस प्रॉब्लम से पूरी तरह से मुक्ति पाई जा सकती है। Thank you.